पहला प्रश्न है, हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने की थी? ऑप्शंस हैं A Dayaram Sahni, B Rakhaldas Banerjee, C M M Vats, D अन्य। सही जवाब है ऑप्शन ए दयाराम साहनी। दूसरा प्रश्न है, वह शासक जिसने एक सच्चे जैन मुनि की तरह उपवास के द्वार शरीर त्याग दिया कौन था? ऑप्शंस हैं A Bindusara, B Ashoka, C Chandragupta Maurya, D अन्य। सही जवाब है ऑप्शन सी चंद्रगुप्त मौर्य। तीसरा प्रश्न है, तराइन का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी किसके मध्य लड़ा गया? ऑप्शंस हैं ए मोहम्मद गौरी और भीम, बी मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज तृतीय, सी मोहम्मद गौरी और जयसिंह, डी मोहम्मद गौरी और अजयपाल। सही जवाब है ऑप्शन बी मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज तृतीय। चौथा प्रश्न है, बंगाल को मुगल साम्राज्य से पृथक कर स्वतंत्र किया। ऑप्शंस हैं A Murshid Quli Khan, B Saadat Khan, C Sarfaraz Khan, D अन्य। सही जवाब है ऑप्शन ए मुर्शिद कुली खां। पांचवा प्रश्न है, विधवा पुनर्विवाह कानून कब बना? ऑप्शंस हैं ए 1853 ईस्वी में, बी 1856 ईस्वी में, सी 1863 ईस्वी में, डी 1865 ईस्वी में। सही जवाब है ऑप्शन बी 1856 ईस्वी में। छठा प्रश्न है, अंग्रेजों ने फूट डालो और शासन करो की नीति कब अपनाई? ऑप्शंस हैं ए 1877 ईस्वी के बाद, बी 1833 ईस्वी के बाद, सी 1858 ईस्वी के बाद, डी 1799 ईस्वी के बाद। सही जवाब है ऑप्शन सी 1858 ईस्वी के बाद। सातवां प्रश्न है, इंग्लैंड में गृहयुद्ध कितने वर्षों तक चला था? ऑप्शंस हैं ए चार वर्ष, बी सात वर्ष, सी दो वर्ष, डी दस वर्ष।
सही जवाब है ऑप्शन ए चार वर्ष। आठवां प्रश्न है, आर्य भारत में कहाँ से आए थे? ऑप्शंस हैं ए पश्चिम एशिया से, बी पूर्व एशिया से, सी केंद्रीय एशिया से, डी दक्षिण एशिया से। सही जवाब है ऑप्शन सी केंद्रीय एशिया से। नौवां प्रश्न है, किस अवधि में रामायण एवं महाभारत की रचना हुई थी? ऑप्शंस हैं ए सिंधु घाटी अवधि में, बी द्रविड़ अवधि में, सी वैदिक अवधि में, डी आर्य अवधि में। सही जवाब है ऑप्शन सी वैदिक अवधि में। दसवां प्रश्न है, गुप्त समाज की स्थापना किसने की थी? A Harshvardhan, B Chandragupta, C Samudragupta, D Grihagupta. सही जवाब है ऑप्शन बी चंद्रगुप्त। ग्यारहवां प्रश्न है, पानीपत की दूसरी लड़ाई किनके बीच हुई थी? ऑप्शंस हैं ए वैगम खान और हेमू, बी अकबर और मिर्जा हकीम, सी अकबर और वैगम खान, डी अकबर और राणा प्रताप। सही जवाब है ऑप्शन ए वैगम खान और हेमू। बारहवां प्रश्न है, मोहम्मद गौरी कहाँ का शासक था? ऑप्शंस हैं A Afghanistan, B Iraq, C Persia, D तुर्की। सही जवाब है ऑप्शन ए अफगानिस्तान। तेरहवां प्रश्न है, मस्तानी किस शासक की प्रेयसी थी? ऑप्शंस हैं A Bajirao Peshwa, B Nana Sahib, C Shahu Maharaj, D Sher Shah. सही जवाब है ऑप्शन ए बाजीराव पेशवा। चौदहवां प्रश्न है, बिहार प्रदेश को किस मुस्लिम शासक ने सर्वप्रथम जीता था? ऑप्शंस हैं A Babur, B Khilji, C Tughlaq, D Genghis Khan.
सही जवाब है ऑप्शन बी खिलजी। पंद्रहवां प्रश्न है, मुगल काल में सर्वप्रथम किस शहर में अंग्रेजों ने अपने कारखाने स्थापित किए? ऑप्शंस हैं A Madras, B Calcutta, C Mumbai, D Surat. सही जवाब है ऑप्शन डी सूरत। सोलहवां प्रश्न है, पहली सहायक संधि कौन सी थी? ऑप्शंस हैं A Rohilkhand, B Nizam, C Awadh, D Jhansi. सही जवाब है ऑप्शन बी निजाम। सत्रहवां प्रश्न है, कर्नाटक संगीत का पितामह किसे कहा जाता है? ऑप्शंस हैं A Muthuswami Dikshitar, B Tyagaraja, C Purandardas, D Swati Tirunal. सही जवाब है ऑप्शन सी पुरंदरदास। अठारहवां प्रश्न है, किसके शासनकाल में प्रथम चीनी यात्री भारत में आया था? ऑप्शंस हैं ए समुद्रगुप्त, बी चंद्रगुप्त प्रथम, सी हर्षवर्धन, डी चंद्रगुप्त द्वितीय। सही जवाब है ऑप्शन डी चंद्रगुप्त द्वितीय। उन्नीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित मुगल शासकों में से किसे प्रिंस ऑफ बिल्डर्स के नाम से पुकारा जाता है? ऑप्शंस हैं A Akbar, B Babur, C Shahjahan, D Jahangir. सही जवाब है ऑप्शन सी शाहजहां। बीसवां प्रश्न है, सिख समुदाय के अंतिम गुरु थे? प्रश्नवाचक चिन्ह। ऑप्शंस हैं A Guru Arjan Dev, B Guru Tegh Bahadur, C Guru Gobind Singh, D इनमें से कोई नहीं। सही जवाब है ऑप्शन सी गुरु गोविंद सिंह।